Hello friends, how are you? GK 2020 YouTube channel की NCERT वीडियो सीरीज में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में एक नए अंतरराष्ट्रीय संगठन की बात हम करने वाले हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। इंग्लिश में बोले तो UNEP, फुल फॉर्म क्या होता है? United Nations Environment Programme, जिसकी ऑफिशियल लोगो इमेज में आप देख सकते हैं। तो UNEP से जुड़ी हुई सभी महत्वपूर्ण बातों को हमने इस वीडियो में कवर किया है। यह वीडियो आपने लास्ट तक देख लिया और UNEP से जुड़ा हुआ कोई भी क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछ लिया जाए तो आपका आंसर गलत नहीं होगा, लेकिन पूर्व शर्त यह है कि यह वीडियो आपको लास्ट तक देखना पड़ेगा। ओके, चलिए बिना वक्त गंवाए स्टार्ट करें। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, इंग्लिश में बोले तो United Nations Environment Programme, UNEP की स्थापना कब हुई? 5 जून 1972 को। और UNEP का हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है? केन्या की कैपिटल नैरोबी में। और सदस्य देशों की संख्या निर्धारित नहीं है, कोई भी देश UNEP का सदस्य हो सकता है। और केन्या में स्थित दोस्तों UNEP का हेडक्वार्टर इमेज में आप देख सकते हैं, केन्या की कैपिटल नैरोबी में यह UNEP का हेडक्वार्टर स्थित है, जिसके मैदान में UNEP की ऑफिशियल लोगो यहां पौधों के जरिए बनाई गई है। और दोस्तों एक दिमाग में क्वेश्चन उठना चाहिए कि UNEP की स्थापना कब हुई और इसकी स्थापना कैसे हुई। तो मानव पर्यावरण पर स्टॉकहोम सम्मेलन के परिणाम स्वरूप जून 1972 में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की स्थापना की गई थी। और UNEP संयुक्त राष्ट्र की पर्यावरणीय गतिविधियों के लिए एक समन्वयक निकाय है। एक बार फिर से पढ़ लो, UNEP की स्थापना कब हुई और इसकी स्थापना कैसे हुई? तो मानव पर्यावरण पर स्टॉकहोम सम्मेलन के परिणाम स्वरूप जून 1972 में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की स्थापना की गई। UNEP यूनाइटेड नेशंस की पर्यावरणीय गतिविधियों के लिए समन्वयक निकाय है। और संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के बारे में आगे मैं आपको बताऊं तो 5 जून 1972 को स्थापित संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम एक प्रमुख वैश्विक पर्यावरण प्राधिकरण है। क्या? UNEP एक प्रमुख वैश्विक पर्यावरण प्राधिकरण है। और जो भी इंफॉर्मेशन मैंने आपको बताई इनको बेस बनाते हुए एक अच्छा सा क्वेश्चन यहां स्क्रीन पर। तो चलो दोस्तों पढ़ो, UNEP के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तीन सेंटेंस दिए हैं और उपर्युक्त में से कौन सा कथन सही है वो पता लगाना है। चलो पढ़ो।
जून 1972 में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की स्थापना की गई। जी हाँ, 5 जून 1972 को UNEP की स्थापना की गई। यह कथन बिल्कुल सही। UNEP संयुक्त राष्ट्र की पर्यावरणीय गतिविधियों के लिए समन्वयक निकाय है, तो यह कथन भी बिल्कुल सही है। और UNEP का मुख्यालय नेपाल की कैपिटल काठमांडू में स्थित है, यह गलत है क्योंकि UNEP का हेडक्वार्टर केन्या की कैपिटल नैरोबी में स्थित है, तो यह कथन गलत हो गया। <clears throat> और हमें पूछा गया है कौन सा कथन सही है, एक और दो नंबर का सेंटेंस सही, तो आंसर बन जाता है ऑप्शन ए। तो पहला क्वेश्चन आपका सही हुआ या गलत? सही हुआ, ओके, वेल डन। आगे बात करें तो UNEP क्या कार्य करता है? इसका प्राथमिक कार्य वैश्विक पर्यावरण एजेंडा को निर्धारित करना, संयुक्त राष्ट्र प्रणाली के भीतर सतत विकास को बढ़ावा देना और वैश्विक पर्यावरण संरक्षण के लिए एक आधिकारिक अधिवक्ता के रूप में कार्य करना है। एक बार फिर से पढ़ लो कि UNEP का कार्य क्या है। इसका प्राथमिक कार्य वैश्विक पर्यावरण एजेंडा को निर्धारित करना, संयुक्त राष्ट्र प्रणाली के भीतर सतत विकास को बढ़ावा देना और वैश्विक पर्यावरण संरक्षण के लिए एक आधिकारिक अधिवक्ता के रूप में कार्य करना। और दोस्तों UNEP कुछ प्रमुख रिपोर्ट्स भी जारी करता है। कौन कौन सी रिपोर्ट्स UNEP जारी करता है? तो उत्सर्जन गैप रिपोर्ट, वैश्विक पर्यावरण outlook, invest into healthy planet report, यह तीनों रिपोर्ट जारी करता है UNEP। एक बार फिर से पढ़ लो, उत्सर्जन गैप रिपोर्ट, वैश्विक पर्यावरण outlook, invest into healthy planet report UNEP जारी करता है। और UNEP पूरे विश्व में प्रमुख अभियान भी चलाता है। कौन कौन से अभियान यूएनपी, UNEP चलाता है? बीट पॉल्यूशंस, यूएन 75, विश्व पर्यावरण दिवस, वाइल्ड फॉर लाइफ। दोस्तों यह महत्वपूर्ण अभियान UNEP द्वारा चलाए जाते हैं। एक बार फिर से पढ़ लो, कौन कौन सी रिपोर्ट प्रकाशित करता है UNEP? उत्सर्जन गैप रिपोर्ट, वैश्विक पर्यावरण outlook, invest into healthy planet report. और कौन कौन से अभियान चलाता है? बीट पॉल्यूशंस, यूएन 75, विश्व पर्यावरण दिवस, wild life, wild for life. Okay, चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। UNEP निम्न में से कौन सा रिपोर्ट जारी करता है? तो मैंने आपको हाल ही में बताया UNEP उत्सर्जन गैप रिपोर्ट जारी करता है, बिल्कुल सही बात। वैश्विक पर्यावरण आउटलुक रिपोर्ट UNEP जारी करता है, जी हाँ। Invest into healthy planet report भी UNEP ही जारी करता है। तो हमारा आंसर बन जाता है उपर्युक्त सभी रिपोर्ट कौन जारी करता है? UNEP।
और आगे संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा की बात करें, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा इंग्लिश में बोले तो the United Nations Environment Assembly संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का ही एक प्रशासनिक निकाय है। क्या UNEA क्या है? संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का एक प्रशासनिक निकाय और यह पर्यावरण के संदर्भ में निर्णय लेने वाली विश्व की सर्वोच्च स्तरीय निकाय है। क्या UNEA पर्यावरण के संदर्भ में निर्णय लेने वाली विश्व की सर्वोच्च स्तरीय निकाय है। और यह पर्यावरणीय सभा वैश्विक पर्यावरण नीतियों हेतु प्राथमिकताएं निर्धारित करने और अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण कानून विकसित करने के लिए द्विवार्षिक रूप से आयोजित की जाती है। दोस्तों, द्विवार्षिक रूप से यह बैठक आयोजित की जाती है। एक बार फिर से पढ़ लो, UNEA संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का प्रशासनिक निकाय है और यह पर्यावरण के संदर्भ में निर्णय लेने वाली विश्व की सर्वोच्च स्तरीय निकाय है। और यह पर्यावरणीय सभा वैश्विक पर्यावरण नीतियों हेतु प्राथमिकताएं निर्धारित करने और अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण कानून विकसित करने के लिए द्विवार्षिक रूप से आयोजित की जाती है। सतत विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के दौरान संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा का गठन जून 2012 में किया गया था। दोस्तों, 2012 में UNEA का गठन किया गया था और सतत विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन को रियो 20 प्लस के रूप में भी संदर्भित किया जाता है। एक बार फिर से पढ़ लो कि सतत विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के दौरान संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा का गठन जून 2012 में किया गया। सतत विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन को रियो 20 प्लस के रूप में भी संदर्भित किया जाता है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। UNEP के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तीन सेंटेंस दिए हैं और कौन सा कथन सही है वो पता लगाना है। चलो पढ़ो। यह पर्यावरण के संदर्भ में निर्णय लेने वाली विश्व की सर्वोच्च स्तरीय निकाय है UNEP की। दोस्तों UNEA United Nations Environment Assembly पर्यावरण के संदर्भ में निर्णय लेने वाली विश्व की सर्वोच्च स्तरीय निकाय है, यह कथन सही माना जाएगा। UNEA संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का प्रशासनिक निकाय है, जी हाँ। और बीट पॉल्यूशंस यह UNEP द्वारा चलाया जा रहा एक प्रमुख वैश्विक अभियान है, तो यह कथन भी बिल्कुल सही। और हमें पूछा गया है कौन सा कथन सही है, एक, दो और तीन, तीनों कथन बिल्कुल सही, आंसर बन जाता है ऑप्शन डी। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी कि UNEP ने नॉइज ब्लेज एंड मिसमैच नाम से अपनी वार्षिक फ्रंटियर रिपोर्ट्स जारी की है। यहां पर पढ़ो, ध्वनि प्रदूषण पर UNEP.
वार्षिक फ्रंटियर रिपोर्ट 2022 किसने जारी की है? UNEP ने। तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा मेकिंग पीस विद नेचर, क्या making peace with nature report जारी की जाती है। तो यहाँ दोनों रिपोर्ट्स के नाम हमें याद रख लेने चाहिए। एक तो नॉइज ब्लेज एंड मिसमैच नाम से वार्षिक फ्रंटियर्स रिपोर्ट्स कौन जारी करता है? UNEP. तो दूसरी मेकिंग पीस विद नेचर यह रिपोर्ट कौन जारी करता है? UNEP. तो ऐसा सिंपल सा क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आए तो कि making peace with nature report किसके द्वारा जारी की जाती है? तो याद रखना United Nations Environment Programme द्वारा यह रिपोर्ट प्रकाशित की जाती है, जारी की जाती है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम उत्सर्जन गैप रिपोर्ट जारी करता है। तो उत्सर्जन गैप रिपोर्ट जो हाल ही में जारी की गई है उनकी बात करें तो यह 2030 में अनुमानित उत्सर्जन और पेरिस समझौते के 1.5 डिग्री सेल्सियस तथा 2 डिग्री सेल्सियस लक्ष्यों के अनुरूप स्तरों के बीच के अंतर का आकलन करता है। हर साल यह रिपोर्ट इस अंतराल को समाप्त करने के तरीके पेश करती है। एक बार फिर से पढ़ लो कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम उत्सर्जन गैप रिपोर्ट जारी करता है और जो उत्सर्जन गैप रिपोर्ट जारी की गई है इसमें यह बात बताई गई है कि यह 2030 में अनुमानित उत्सर्जन और पेरिस समझौते के 1.5 डिग्री सेल्सियस तथा 2 डिग्री सेल्सियस लक्ष्यों के अनुरूप स्तरों के बीच के अंतर का आकलन करता है। हर साल यह रिपोर्ट इस अंतराल को समाप्त करने के तरीके पेश करती है। और भारत में उत्सर्जन को कम करने के लिए कुछ प्रमुख पहल भी की गई है, जैसा कि बी एस फोर से बी एस सिक्स उत्सर्जन मानदंडों में बदलाव। वर्तमान में जो भी व्हीकल आ रहे हैं वो बी एस सिक्स इंजन वाले आ रहे हैं ताकि प्रदूषण भी कम हो। तो देखो भारत स्टेज फोर से भारत स्टेज सिक्स उत्सर्जन मानदंडों में बदलाव किया गया है। उजाला योजना के तहत एलईडी बल्ब का वितरण किया गया है। अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन का गठन हमारे भारत देश के प्रयासों से हुआ है। क्या? इंटरनेशनल सोलर अलायंस का गठन हमारे भारत देश के प्रयासों से हुआ है। जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना का शुभारंभ भारत देश की सरकार ने किया है और 2025 तक भारत में इथेनॉल सम्मिश्रण का रोड मैप भी हमारी सरकार द्वारा तैयार किए की गई है। तो एक बार फिर से पढ़ लो कि भारत में उत्सर्जन को कम करने के लिए कुछ प्रमुख पहल सरकार द्वारा की गई है, जैसा कि मैंने आपको बताया बी एस फोर से बी एस सिक्स उत्सर्जन मानदंडों में बदलाव, उजाला योजना के तहत एलईडी बल्ब का वितरण, अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन का गठन, जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना का शुभारंभ किया गया। 2025 तक भारत में इथेनॉल सम्मिश्रण का रोड मैप भी तैयार किया गया है।
चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। भारत में उत्सर्जन को कम करने के लिए निम्न में से कौन सी पहल शुरू की गई है? तो यहाँ जो भी मैंने पांच पहल आपको बताई इनमें से तीन यहाँ बताई गई है, जैसा कि इथेनॉल सम्मिश्रण का रोड मैप हमारे भारत देश की सरकार ने तैयार किया है। जी हाँ, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का गठन भारत देश के प्रयासों से हुआ है और एलईडी बल्ब का वितरण भी हमारी भारत सरकार द्वारा किया गया। तो यहाँ आंसर बन जाता है कौन सी पहल शुरू की गई है, एक, दो और तीन, तीनों पहल शुरू की गई है, तो सही आंसर बनता है ऑप्शन डी। आगे बात करें तो हाल ही में पांचवी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा ने सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए प्रकृति संबंधी कार्यों को सशक्त बनाने हेतु चौदह प्रस्तावों के साथ निष्कर्ष निकाला है। दोस्तों यह मैं बात कर रहा हूं मार्च 2022 की, कि मार्च 2022 में पांचवी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा ने सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए प्रकृति संबंधी कार्यों को सशक्त बनाने हेतु चौदह प्रस्तावों के साथ निष्कर्ष निकाला है। और UNEA 5 यानी कि United Nations Environment Assembly 5 का समग्र विषय सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए प्रकृति संबंधी कार्यों को सशक्त बनाना, इसी थीम के साथ दोस्तों यह बैठक बुलाई गई, जिसकी मेजबानी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा की गई थी। मेजबानी किसने की थी? UNEP ने। UNEP एट द रेट पचास यानी कि UNEP की पचासवीं वर्षगांठ को चिन्हित करने वाली बैठक के आयोजन के बाद सभा का दो दिवसीय विशेष सत्र होगा, जहां सदस्य राज्यों से इस संबंध में संबोधन की उम्मीद की जाती है कि महामारी के बाद एक लचीली और समावेशी दुनिया का निर्माण कैसे किया जाए और राजनीतिक घोषणा का मसौदा तैयार किया जाए। दोस्तों UNEP की स्थापना कब हुई? 1972 में हुई और वर्तमान में 2022 चल रहा है, यानी कि UNEP की स्थापना के 50 साल पूर्ण हुए हैं 2022 में। इसीलिए यहाँ लिखा है UNEP एट द रेट पचास, UNEP की पचासवीं वर्षगांठ को चिन्हित करने वाली बैठक के आयोजन के बाद सभा का दो दिवसीय विशेष सत्र होगा, जहां सदस्य राज्यों से इस संबंध में संबोधन की उम्मीद की जाती है कि महामारी के बाद एक लचीली और समावेशी दुनिया का निर्माण कैसे किया जाए और राजनीतिक घोषणा का मसौदा तैयार किया जाए। चलो इस क्वेश्चन का आंसर बताओ, UNEP की पचासवीं वर्षगांठ कब मनाई गई? UNEP की पचासवीं वर्षगांठ इसी साल यानी कि 2022 में मनाई जा रही है। सही आंसर है ऑप्शन डी। यहाँ वीडियो को खत्म करते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा? शॉर्ट लेकिन बहुत ही अच्छा वीडियो, UNEP से जुड़े हुए सभी फैक्ट कवर करने का प्रयास किया है। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और आपके दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो की लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। बस छोटी सी उम्मीद के साथ वीडियो खत्म करते हैं। कल मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।